Congenital dacryocystitis. Dacryocystitis का मतलब होता है लेक्राइमल सेक का इन्फ्लामेशन। लेक्राइमल सेक के इन्फ्लामेशन को dacryocystitis कहा जाता है। dacryocystitis दो तरह का होता है, कंजेनाइटल या अडल्ट। अडल्ट में एक्यूट हो सकता है, क्रोनिक हो सकता है। हम congenital dacryocystitis पढ़ रहे हैं, तो ये क्या है, क्रोनिक इन्फ्लामेशन है लेक्राइमल सेक का, किसमें, न्यूबॉर्न में। आगे इसे dacryocystitis neonatorum या फिर infantile dacryocystitis भी कहा जाता है। क्या इटियोलॉजी होती है, क्या कॉज होता है? नॉर्मली क्या होता है कि जो मेम्ब्रेनस ओक्लूजन बन जाते हैं, कहाँ, लोअर एंड पे जो बाल ऑफ हेसनर होता है यहाँ मेम्ब्रेनस ओक्लूजन हो सकता है, या फिर एपिथेलियम डेब्रिस इकट्ठे हो सकते हैं ऊपर के एंड में नियर लेक्राइमल सेक। तो इससे क्या होगा, एनएलडी ब्लॉक हो जाएगी, जिससे सिक्रीशन यहाँ रिटेन हो जाएंगे, और अगर ये सिक्रीशन रिटेन रहे तो इन्फ्लामेशन रहेगा, और मान लो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन भी हो सकता है, जैसे staphylococcus, streptococci, pneumococci, haemophilus influenza, ये ऑर्गेनिज्म है जो dacryocystitis करते हैं। जो बच्चा है वो उसमें क्या क्लिनिकल फीचर रहेंगे, एपिफोरा रहेगा, after seven day of birth अपने को एपिफोरा मिलेगा, बैक्टीरिया के इन्फेक्शन की वजह से अपने को म्यूकोप्लूरेंट डिस्चार्ज मिलेगा, रिगर्जिटेशन अपन टेस्ट करेंगे तो पॉजिटिव मिलेगा, आगे स्वेलिंग मिल, मिलेगी अपने को सेक एरिया में क्योंकि इन्फ्लामेशन है। आगे इसकी डीडी क्या होगी, डीडी इसकी चूंकि इसमें एपिफोरा हो रही है, वाटरिंग ऑफ आई हो रही है, तो बच्चे में वाटरिंग ऑफ आई के क्या कारण हो सकते हैं, ऑप्थेल्मिया न्यूनेटरम हो सकता है या फिर कंजेनाइटल ग्लोकोमा हो सकता है। अब क्या कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो सकती है इसमें, लेक्राइमल अब्सेस बन सकता है, इसमें पस इकट्ठा हो जाएगा लेक्राइमल सेक में, या फिर वो पस फट जाएगा लेक्राइमल सेक, तो फिस्टुला का फॉर्मेशन हो सकता है। क्या करे की जाती है, शुरू में जो बच्चा छः से शुरू में हम मसाज करते हैं लेक्राइमल सेक के, मसाज जो है दिन में आ, कितने टाइम करना है, दिन में तीन से चार बार करना है, और जब जब मसाज करना है तब तक अब टॉपिकल एंटीबायोटिक यूज़ करना है, और हमें कब तक करना है, up to six to nine month तक के बच्चे में अपन करेंगे। आगे है प्रोबिंग ऑफ लेक्र, दूसरा अगर इससे ठीक नहीं हुआ, आ, मतलब लेक्राइमल मसाज करने से होता है क्या, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर बढ़ता है, उससे क्या होता है जो मेम्ब्रेन ऑक्लूजन है वो ठीक हो जाते हैं, तो अधिकतर केस कंजेनाइटल के इसी में ठीक हो जाते हैं। अगर नहीं हुए तो फिर प्रोबिंग की जाती है नेजोलैक्राइमल डक्ट की विथ बोमन्स प्रोब के द्वारा, और ये जो प्रोबिंग की जाती है हर तीन से चार वीक में एक बार करेंगे, और कब करेंगे, जब बच्चा नाइन से ट्वेल्व मंथ के बीच अपन करेंगे। अगर इससे भी ठीक नहीं हुआ, मान लो स्कारिंग है, कॉन्स्ट्रिक्शन है, तो हम बलून कैथेटर का डायलेशन करेंगे, बलून कैथेटर डायलेशन। अगर इससे भी ठीक नहीं किया तो फिर इंट्यूबेशन कर देंगे, हम सिलिकॉन ट्यूब लगा देंगे नेजोलैक्राइमल डक्ट में, और ये छः महीने तक रहेगी नेजोलैक्राइमल डक्ट में। अगर फिर भी ठीक नहीं हुआ, अभी भी congenital dacryocystitis बना हुआ है, तो हम चार साल तक वेट करेंगे। जब बच्चा चार साल का होगा तब हम डीसीआर करेंगे, डेक्रोसिस्टोराइनोस्टोमी। तो सबसे पहले प्रोबिंग करेंगे, वो मसाज करेंगे, मसाज करेंगे अपन सिक्स टू नाइन मंथ तक। अगर उससे ठीक नहीं हुआ तो फिर प्रोबिंग करेंगे नाइन टू ट्वेल्थ मंथ में, उसके बाद नहीं हुआ तो बलून कैथेटर, उससे भी नहीं हुआ तो सिलिकॉन ट्यूब, और फिर बाद में लास्ट ऑप्शन डीसीआर है। तो ये हमने देखा congenital dacryocystitis और उसका मैनेजमेंट। Thank you.